Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ खट्टा मीठा अचार की रेसिपी। ये अचार बहुत ही झटपट बनके तैयार हो जाता है और ये अचार को हमें धूप देने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ती है। ओनली फाइव मिनट के अंदर ही ये अचार बनके तैयार हो जाएगा और पूरे साल के लिए आप इसे स्टोर करके भी रख सकते हो। इस अचार को गुजराती लोग वगारी पण बोले छे અને બટાકીયુ પણ બોલે छे। तो चलो फ्रेंड्स, इस मज़ेदार से रेसिपी को स्टार्ट करें। रेसिपी पसंद आए तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। ये अचार बनाने के लिए हमें ज़रूरत पड़ेगी कच्चे आम की। तो यहाँ पे मैंने तोतापुरी आम का यूज़ किया है। अगर आप यहाँ पे राजापुरी आम का यूज़ करना चाहते हो तो भी कर सकते हो। तोतापुरी आम ज़्यादा खट्टा नहीं रहता है, मीडियम खट्टा वाला रहता है। और वज़न में मैंने आधा किलो लिया है और मैंने इसे पानी से वॉश कर लिया है। और वॉश करने के बाद हमें अच्छे से किचन टॉवल से इसे पोंछ लेना है। इसके ऊपर पानी की एक भी बूंद नहीं रहनी चाहिए, नहीं तो अचार हमारा ख़राब हो सकता है। कुछ कुछ बातों का ध्यान रख के यहाँ पे हम अचार बनाएंगे तो अचार बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा और पूरे साल तक बहुत ही अच्छा रहेगा। आम के ऊपर का छिलका यहाँ पे हम हटा देंगे। इस तरह से हमें कच्चे आम का छिलका निकाल देना है। अभी यहाँ पे हम इसके पीसेस करेंगे, न ज़्यादा बड़े न ज़्यादा छोटे। इस तरह से हमें मीडियम साइज़ वाले पीसेस में यहाँ पे हम इसे तैयार कर लेंगे। इस तरह से हमें कच्चे आम के पीसेस तैयार कर लेने हैं। अभी यहाँ पे हम गैस के ऊपर कढ़ाई को चढ़ाएंगे और इसके अंदर डालेंगे ऑयल को। यहाँ पे मैंने जो नॉर्मल कुकिंग का ऑयल रहता है वही यूज़ किया है। अगर आप चाहो तो यहाँ पे मस्टर्ड ऑयल यानी कि राई का तेल का भी यूज़ कर सकते हो। अक्सर हम जब भी अचार बनाते हैं तो राई का तेल का यूज़ करके ही बनाते हैं। अगर आपके पास राई का तेल नहीं है तो आप घर में जो भी कुकिंग के लिए ऑयल यूज़ करते हो इसका यूज़ करके भी आप बना सकते हो। अभी यहाँ पे हम इसके अंदर डालेंगे वन टेबलस्पून जितना राई को और वन टेबलस्पून जितना जीरा डालेंगे और एक तेज़ पत्ता भी डालेंगे। दो लाल सूखी वाली मिर्च को डालेंगे। यहाँ पे मैंने मेथी दाना लिया है तो वन फोर टी एस पी जितना मेथी दाना है और यहाँ पे मैंने एक तज का टुकड़ा यानी कि दालचीनी, तीन लौंग और चार चार से पाँच नंग यहाँ पे हम काली मिर्च को भी डालेंगे। सभी खड़े मसाले अच्छे से क्रैकल हो जाने के बाद यहाँ पे हमें डालना है इसके अंदर कच्चे आम को। गैस की फ्लेम को हम स्लो करेंगे और थोड़ी सी हींग को भी डालेंगे। सबको अच्छे से मिक्स करेंगे और मिक्स करने के बाद यहाँ पे हम इसके अंदर डालेंगे हल्दी पाउडर को वन फोर टी एस पी जितना और यहाँ पे हमने डाला है वन टेबलस्पून जितना नमक को। सबको अच्छे से मिक्स करेंगे और जब तक ये कच्चे आम के पीसेस एकदम ट्रांसपेरेंट नहीं हो जाते हैं तब तक यहाँ पे हमें इसे पका लेना है। एक से डेढ़ मिनट के अंदर ही ये पक के तैयार हो जाएंगे। आप यहाँ पे देख सकते हो कि ये टुकड़े ट्रांसपेरेंट होने लगे हैं और कुक भी हो चुके हैं।
तो अभी यहाँ पे हम इसके अंदर डालेंगे शुगर को। शुगर वज़न में मैंने यहाँ पे आधा किलो लिया है। जितना यहाँ पे हमने आम को लिया है इतना ही यहाँ पे हमें शुगर को लेना है। अगर आप चाहो तो यहाँ पे गुड़ का भी यूज़ करके ये अचार को बना सकते हो और आधा गुड़ और आधा चीनी का भी यूज़ करके आप ये बना सकते हो। यहाँ पे आपकी चॉइस है कि आपको कैसे बनाना है। सबको यहाँ पे हम अच्छे से मिक्स करेंगे। धीरे धीरे करके यहाँ पे ये चीनी मेल्ट होना स्टार्ट हो जाएगी। आधी मिनट के अंदर ही यहाँ पे हमारी चीनी बहुत ही अच्छे से मेल्ट हो चुकी है, लेकिन यहाँ पे हमें बहुत ही अच्छे से इसे पकाना है। जब तक एक तार वाली चाशनी न बन जाए तब तक यहाँ पे हमें इसे पकाना है, क्योंकि यहाँ पे हम ये अचार को पूरे साल के लिए रखने वाले हैं, इसीलिए यहाँ पे हमें एक तार वाली चाशनी बनाना बहुत ही ज़रूरी है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि इसका एक तार बनने लगा है। तो यहाँ पे अभी हम गैस को ऑफ़ कर देंगे। अभी यहाँ पे हमें इसे पूरी तरह से ठंडा करना है और ठंडा हो जाने के बाद ही यहाँ पे हम इसके अंदर डालेंगे लाल मिर्ची पाउडर को। अगर ये गर्म है और इसके अंदर आप लाल मिर्ची डालोगे तो ये पूरे साल तक एकदम लाल नहीं रहेगा, थोड़ा सा काला पड़ना स्टार्ट हो जाएगा। तो इसे हमें पूरी तरह से ठंडा करना है। कुछ टिप्स का आप ध्यान रख के बनाओगे तो आपका अचार बहुत ही अच्छा बनेगा और इसका कलर भी अच्छा रहेगा। यहाँ पे मैंने टू टेबलस्पून जितना अचार मसाला डाला है। अचार मसाला की रेसिपी मैंने आपको छोले चना के अचार के अंदर बताई है, तो वही अचार का मसाला मैंने इसके अंदर डाला है। तो वो रेसिपी की लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, तो वहाँ जाकर आप देख सकते हो। वन टेबलस्पून जितना धनिया जीरा पाउडर को डालेंगे और यहाँ पे अभी हम डालेंगे इसके अंदर रेड मिर्ची को। नए साल की जो मिर्ची आती है वही यूज़ करोगे तो अचार का कलर बहुत ही बढ़िया आएगा। अगर आपने पुराने साल की जो बची हुई है मिर्ची तो इसका यूज़ किया तो कलर में थोड़ा सा डिफरेंस आता है। तो जो नए साल की आपने मिर्ची लाई है तो वही मिर्ची पाउडर का यूज़ करके आपको अचार बनाना है, तो कलर बहुत ही बढ़िया आएगा। सबको अच्छे से मिक्स करेंगे। यहाँ पे हमारा सुपर टेस्टी चटाकेदार खट्टा मीठा अचार बनके तैयार हो चुका है। अभी आप इसे कांच के जार के अंदर भर के इसे पूरे साल के लिए स्टोर करके रख सकते हो, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा और बहुत ही टेस्टी भी लगता है। तो आपने कभी भी इसे ट्राई नहीं किया है तो ज़रूर से ट्राई कीजिएगा, आप सबको बहुत ही पसंद आएगा। रेसिपी पसंद आए तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना है और नेक्स्ट रेसिपी आप कौन सी देखना चाहते हो वो मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताइएगा, तो मैं आपके लिए लेके आऊँगी। तो मैं निधि आपको फिर मिलूंगी एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय एंड हैप्पी कुकिंग।